Good morning everyone. Today is the last day of the month, thirtieth September और डे है वेंसडे। आज हम करेंगे exercise 8.6 का question number third subtract. Question number third subtract. Subtract कैसे करेंगे? देखिए यहाँ पे फर्स्ट दिया है two upon five from nine upon ten. सबसे पहले तो यहाँ पे समझिए कि टू अपॉन फाइव को माइनस करना है नाइन अपॉन टेन से, ठीक है। ऐसा मत करिए कि टू अपॉन फाइव को माइनस कर दीजिए नाइन अपॉन टेन से, नहीं, गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बोला है टू अपॉन फाइव जो है वो माइनस करना है किससे, फ्रॉम बोला है ना, फ्रॉम मतलब से, किससे, नाइन अपॉन टेन से। तो नाइन अपॉन टेन पहले लिखना है, फिर माइनस करना है टू अपॉन फाइव, ठीक है। तो आपको पता है हम लोग जो है वो सेम डिनोमिनेटर वाले फ्रैक्शन को ही माइनस कर सकते हैं अभी, ठीक है। तो हमें जो है वो सेम डिनोमिनेटर जो है वो बनाना पड़ेगा। तो इसका डिनोमिनेटर देखिए फाइव है, इसका टेन है, मतलब कि फाइव को जो है टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे टेन बन जाएगा, ठीक है। फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन बन जाएगा। तो इस फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दो, इस टू को भी टू से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे जो है वो ये फ्रैक्शन चेंज हो जाएगा। फ्रैक्शन जो है वो हमारा बन जाएगा सॉल्व करने के लिए यहाँ पे, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, वैसे ज़्यादा कुछ है नहीं, टू से ही मल्टीप्लाई करना है शायद सभी सभी को। तो आप लोग चेक करिए कौन सा जो है वो छोटा है। हाँ, एक क्वेश्चन यहाँ पे ये है, ई वाला पार्ट देखिए टू अपॉन फाइव और फाइव अपॉन नाइन, इसमें जो है वो सेम डिनोमिनेटर पहले से ही है, तो आपको जो है वो सेम डिनोमिनेटर जो है वो बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फाइव अपॉन नाइन है, माइनस करिए टू अपॉन नाइन, ठीक है। फाइव माइनस टू कितना होता है, थ्री अपॉन नाइन आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बोला है subtract two upon five from nine upon ten, ठीक है। सबसे पहले आपको पता है कि टू अपॉन फाइव को हम लोग क्या बनाएंगे, पहले नीचे जो है फाइव की जगह टेन बनाना है, ठीक है। तो फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सिंपल है, टेन बन जाएगा। अगर नीचे मल्टीप्लाई करना है तो ऊपर भी करना पड़ेगा क्योंकि ये फ्रैक्शन है। न्यूमरेटर अगर आप लोग अपनी मर्जी से चेंज करेंगे तो डिनोमिनेटर को भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो डिनोमिनेटर चेंज किया, न्यूमरेटर भी चेंज हो गया, ठीक है। तो टू से नीचे भी और ऊपर भी दोनों साइड मल्टीप्लाई किया तो टू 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 जा हो जाएगा फोर और फाइव टू जा हो जाएगा टेन। अच्छा, टू अपॉन फाइव की जगह हमें कौन सा फ्रैक्शन मिल गया, फोर अपॉन टेन मिल गया अब, ठीक है। मतलब कि अब फोर अपॉन टेन को ही माइनस करना है हमने, तो नाइन अपॉन टेन से किसको माइनस करना है, फोर अपॉन टेन को माइनस करना है। Nine minus four upon ten, five upon ten आ जाएगा। अच्छा, यहाँ पे देखिए फाइव अपॉन टेन जैसे ही बना, इसका मतलब ये हुआ कि ये कट कट जाएगा क्योंकि फाइव के टेबल में ही टेन आता है, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव से कट गया, फाइव टू जा टेन। तो इसको मैं सिंपल फ्रैक्शन में ऐसे लिख सकता हूँ वन अपॉन टू, सबसे स्मॉलेस्ट फ्रैक्शन में हम लोग इसको कन्वर्ट कर दिया मैंने वन अपॉन टू में। अगर आप फाइव पॉइंट टेन तक ही लिखना चाहते हो तो तब वहाँ तक भी ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। बाकी जो भी क्वेश्चन बचे हैं बीच में उनको आप लोग खुद प्रैक्टिस करेंगे।
यहाँ पे लिखा है four upon eight from twenty four upon sixteen. फिर से मैं एक बार बता रहा हूँ कि यहाँ पे बोला है कि four upon eight from subtract करिए four upon eight from twenty four over sixteen, मतलब कि फोर अपॉन एट को सब्ट्रैक्ट करना है किससे, ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्सटीन से। तो ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्सटीन लिखना है, फिर माइनस फोर अपॉन एट, लेकिन एट को तो पहले सिक्सटीन बनाना पड़ेगा, ठीक है, एट को पहले सिक्सटीन बनाना पड़ेगा, एट को पहले सिक्सटीन बनाना पड़ेगा। तो फोर अपॉन एट, तो एट सिक्सटीन कैसे बनेगा, टू से मल्टीप्लाई करने पर बनेगा। तो ऊपर नीचे दोनों तरफ जो है टू से मल्टीप्लाई कर दिया, एट अपॉन सिक्सटीन बन गया, एट अपॉन सिक्सटीन बन गया हमारा। फोर अपॉन एट को हमने चेंज किया तो एट अपॉन सिक्सटीन बन गया, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर ओवर सिक्सटीन से एट अपॉन सिक्सटीन माइनस करना है अब, ठीक है। अब सिंपल है, सिक्सटीन सिक्सटीन का नीचे सिक्सटीन ही लिखना है और ऊपर वाले जो है वो माइनस है तो माइनस करना है, प्लस है तो प्लस करना है। देखिए यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बन गया है कि जैसे ट्वेंटी फोर में से एट माइनस हुआ तो सिक्सटीन बनता है, मतलब कि सिक्सटीन अपॉन सिक्सटीन आ जाएगा हमारा आंसर। देखिए यहाँ पे आपने क्या करना है, देखिए ऊपर नीचे अगर न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर सेम हो तो उन दोनों को काट देते हैं, ठीक है। ऊपर वाले से नीचे वाला कट गया, सिक्सटीन से सिक्सटीन कट गया। अच्छा सिक्सटीन से सिक्सटीन कट गया तो क्या बचा, तो वन बचा, ठीक है। कई बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि दोनों तो कट गए तो जीरो बचा, नहीं, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, वन वन बचा और वन अपॉन वन को मैं वन लिख सकता हूँ, इसलिए जो है वो वन बचा है। तो I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड के साथ इसी के साथ जो है वो ये हमारा चैप्टर भी खत्म हो जाता है, ठीक है। एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, मनी, चैप्टर नंबर नाइन, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। इन सिक्स क्वेश्चन को कंप्लीट करिए, होमवर्क भेजते रहिए, खुश रहिए। God bless you all.